नाउ सबसे पहली बात, रेमिटेंस होता क्या है? रेमिटेंस का बहुत ही सिंपल मतलब ये है, अगर एक व्यक्ति किसी देश से दूसरे देश में भेजता है पैसे तो उसको हम कहेंगे रेमिटेंस। अब India, पाकिस्तान, आप अगर सार्क कंट्रीज़ के कंटेक्स्ट में देखो तो रेमिटेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे यहाँ पहली बात तो एम्प्लॉयमेंट इतनी ज़्यादा है नहीं, उस सब के अलावा बहुत ही हाई पेइंग जॉब्स काफ़ी ज़्यादा कम है, इवन फॉर स्किल्ड लेबर। तो बहुत सारे हमारे जो लोग हैं ये काम करने के लिए जाते हैं यूएस में, यूरोप में, गल्फ कंट्रीज़ में, वहाँ पर वो काम करके कुछ पैसे धीरे धीरे वो India में भेजते हैं। अब जरा मान लीजिए एक व्यक्ति है, वो तीन या चार साल के लिए गया यूएई या फिर सऊदी अरेबिया काम करने के लिए, तो धीरे धीरे वो पैसे इकट्ठा करता है कुछ साल में, कुछ महीनों में, तो वो जो पैसे अपने घर में भेजेगा पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख करके धीरे धीरे, उसको हम कहेंगे रेमिटेंस। तो सिंस लाखों की संख्या में इंडियंस बाहर जाते हैं काम करने के लिए, तो जो ओवरऑल कैलकुलेटेड टोटल रेमिटेंस वो भेजते हैं तो वो टोटल बिलियंस में हो जाता है, more than 80 billion dollars. So remittance की भी अपने आप में एक इकोनॉमी है जिसका एक बहुत ही क्रूशल रोल है in the economies of India, Pakistan, Nepal, Bangladesh और various other countries. So recently इसी टॉपिक पर वर्ल्ड बैंक ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसर्च पब्लिश करी है। रिसर्च का नाम है Covid nineteen crisis through a migration lens. ये रिपोर्ट मैं कोशिश करूंगा नीचे कमेंट सेक्शन में आपको दे दूं, या फिर आप इसका जो नाम है सर्च कर लेना गूगल पे, you can find it easily. इस रिपोर्ट में पहले तो ये कह रहे हैं कि जो इकोनॉमिक क्राइसिस शुरू हो चुका है Covid 19 की वजह से, ये क्राइसिस काफ़ी लॉन्ग, डीप और परवेसिव होने वाला है और इसका इम्पैक्ट काफ़ी लंबे समय तक लोग फील करेंगे। मतलब कि Covid 19 का जो इकोनॉमिक इम्पैक्ट है ये बहुत ही आसानी से जाने नहीं वाला। अब दुनिया भर में हम देख रहे हैं lockdown, travel ban, social distancing, इसकी वजह से माइग्रेंट वर्कर्स का जो काम है ये बहुत ही बुरी तरीके से इम्पैक्ट होगा। और साथ में ये यहाँ पर ये भी मेंशन कर रहे हैं कि आने वाले टाइम में आप लोग रेसिज्म और जीनोफोबिया को राइज होता हुआ देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल इंडियन वर्कर्स अगर यूरोप में जा रहे हैं तो वहाँ पर यूरोपियंस हो सकता है कि डरे कि अब ये बाहर से आए हैं, क्या पता कि इनकी कंट्री में अभी भी केसेस हो कोरोना वायरस के। तो आने वाले टाइम में मिसट्रस्ट, डाउट ये सब बढ़ेगा। इसकी वजह से पहली बात तो वेजेस कम हो सकती हैं, एम्प्लॉयमेंट कम होगी और ओवरऑल माइग्रेंट वर्कर्स के लिए जॉब्स कम होगी। क्योंकि एक और फैक्टर यहाँ पर यह भी है, because of Covid 19 बहुत सी कंट्रीज हैं उनकी इकोनॉमी इतनी खराब हो चुकी है कि अब वो चाहते हैं कि जो लिमिटेड नौकरियां बची हुई हैं वो उनके नागरिकों के लिए ही रहे। अब जो मैं बात कर रहा था रेसिज्म और जीनोफोबिया की, इसका मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। कुछ ही महीने पहले क्या हुआ कि एक इंडियन थे जो आज के टाइम में रहते हैं इसराइल में, ये इसराइल में कहीं पर घूम रहे थे और इन पर अटैक हो गया, क्योंकि जो इनकी लुक्स हैं कुछ हद तक ईस्ट एशियन थी, तो लोगों ने ये सोचा कि इनको ये वायरस हो रखा है, कोरोना वायरस, और लोगों ने इन पर अटैक करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे आप देख पाएंगे Indian Jewish immigrant to Israel attack. तो ऐसे केसेस वर्ल्ड बैंक मानता है कि इन द फ्यूचर हो सकता है बढ़े because of fear and xenophobia. और वर्ल्ड बैंक ने यहाँ पर यह भी बताया है कि बाकी जो पेंडेमिक्स आए हैं पिछले कुछ सालों में, उनका इम्पैक्ट जीडीपी पर, दुनिया भर की कंट्रीज़ की जीडीपी पर कितना हुआ था। तो यहाँ पे आप अगर देखें तो बिल्कुल दिख रहा है कि Covid 19 का इम्पैक्ट अब तक का सबसे गहरा इम्पैक्ट है। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड इंटरकनेक्टेड है, ग्लोबलाइजेशन हो रखी है, सप्लाई चेन्स एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, तो एक कंट्री में भी अगर प्रोडक्शन रुकती है तो दूसरी कंट्री पर और बाकी बहुत सी और कंट्रीज पर इसका बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट होता है। यहाँ पे आप देख पाएंगे Spanish flu, SARS, H one N one, swine flu, जो मर्स का आउटब्रेक हुआ था 2012 में, इन सब का भी इतना बड़ा इंपैक्ट नहीं था on the economies of country जितना Covid 19 का हुआ है। सो वर्ल्ड बैंक अपनी रिपोर्ट में ये कह रहा है कि ओवरऑल जो remittances आते हैं India में, इसमें आपको 23% का एक डिप दिखेगा 2020 में, और हो सकता है कि सिमिलर डिप आपको 2021 में भी दिखे। नाउ अगर हम बात करें नंबर्स में कि 23% कितना है, हम यहाँ पे कितने अमाउंट की बात कर रहे हैं। देखो पिछले साल India का जो टोटल रेमिटेंस था it was 83 billion dollars, बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। इस साल जो ये अमाउंट है ये गिर कर वर्ल्ड बैंक एस्टिमेट करता है कि 64 बिलियन डॉलर्स के आसपास होगा। तो मतलब कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एक डिक्लाइन की ऑफ 19 बिलियन डॉलर्स। ये मैं आपको बता दूं 10 बिलियन यूएस डॉलर्स का मतलब होता है ऑलमोस्ट 76,000 करोड़ रुपीस। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हम कह रहे हैं कि इंडियन इकोनॉमी में टोटल डेढ़ लाख करोड़ रुपए कमाएंगे। ना जो ये पैसा है, अगर हम कह रहे हैं कि 90 बिलियन कम आएगा, तो क्या ये सीधा भारत सरकार के पास जाता है? नहीं, देखिए ये जो पैसा है ये इंडियन इकोनॉमी में जाता है। अब मान के चल लो कि कोई आदमी है, उसकी फैमिली केरला में रहती है, वो यूएई से पैसे भेजता है 5-6 लाख रुपए, तो जो पैसे उसने भेजे हैं to his family in Kerala, वो लोग इस्तेमाल करेंगे खर्चे में, वो लोग उसकी ग्रोसरीज लेंगे, कुछ परचेजिंग करेंगे, हो सकता है कि घर में कोई हेल्पर रखे उनके लिए, या फिर कुछ कंस्ट्रक्शन करे घर में। ओवरऑल वो जो पैसा है वो देश में ही खर्च होगा और लोगों की जो कंजम्पशन कैपेसिटी है इसको बढ़ाएगा। तो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पे आप कह सकते हैं कि ये जो पैसा अगर कम आता है तो लोगों की जो खर्च करने की कैपेसिटी है ये कम होगी, बेसिकली लोग खर्चेंगे कम, और उससे क्या होगा, कंपनीज प्रोड्यूस कम करेगी, कंपनीज प्रोड्यूस कम करेगी तो मतलब कि जो India में जॉब्स आ रही हैं, जो हम India में मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, कार्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, क्लोथ्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, कुछ इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उनकी प्रोडक्शन भी कम होगी, वहां पर भी आपको जॉब लॉसेस दिखेंगे। तो इसका एक कैस्केडिंग इंपैक्ट होगा on the Indian economy. Now overall अगर हम देखें साउथ एशिया में तो सबसे ज़्यादा रेमिटेंस आता है India को, अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड बैंक 2019 का डेटा है 83.1 बिलियन डॉलर्स। सेकंड नंबर पे है पाकिस्तान, फिर है बांग्लादेश और फिर है नेपाल। अब यहाँ पर जो नंबर्स हैं ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि देखो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा India को रेमिटेंस काफ़ी मिलता है, तो रेमिटेंस का जो डिक्लाइन है India को काफ़ी हिट करेगा, मगर ऐसा है नहीं।
India की इकोनॉमी इतनी डाइवर्सिफाइड है, इतनी ज़रा बड़ी है कि बिल्कुल रेमिटेंस कम आएँगे, इसका इम्पैक्ट तो होगा, मगर उतना गहरा इम्पैक्ट नहीं होगा जैसा फॉर एग्जांपल नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश में होगा। क्योंकि देखो रेमिटेंस को आप अगर कंपेयर करो to the percentage of the country's GDP तो उसके हिसाब से सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रेमिटेंस का आता है नेपाल को। 27.3 percent of their GDP almost आप कह सकते हैं रेमिटेंस से ही आता है। टोटल नेपाल में हर साल 8.5 8.1 बिलियन डॉलर्स की रेमिटेंस आती है। फिर सेकंड नंबर पे है यहाँ पे पाकिस्तान, थर्ड पे है श्रीलंका और फोर्थ पे है बांग्लादेश। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं ठीक है, India को रेमिटेंस में लॉस होगा, मगर सिंस India की जो जीडीपी है ज़रा डाइवर्सिफाइड है तो जो टोटल शॉक होगा हमारी इकोनॉमी को वो रिलेटिवली कम होगा कंपेयर टू नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश। मतलब कि इन कंट्रीज़ को ज़्यादा बड़ा झटका फील होगा because of this loss and remittance. क्योंकि देखिए India को तो यहाँ पर जो रेमिटेंस मिलेगा 2020 के लिए ये 64 बिलियन के आसपास होगा, मगर पाकिस्तान का प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि यहाँ पर भी 23 परसेंट का डिक्लाइन होगा और टोटल इनको रेमिटेंस इस साल मिलेगा 17 बिलियन, पिछले साल ये अमाउंट था 22.5 बिलियन। सो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि बिल्कुल सारी साउथ एशियन कंट्रीज़ को इससे नुकसान होने वाला है, आ, मतलब कि कंजम्पशन कम होगी। तो इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? देखिए मेरे हिसाब से, मैं पहले भी कह चुका हूँ, अभी भी बोलूँगा, ये परफेक्ट टाइम है यूनिवर्सल बेसिक इनकम या फिर कोई ऐसी स्कीम लाने का for time being temporary point of view से कोई ऐसी स्कीम आए जिससे भारत सरकार सीधा लोगों के बैंक अकाउंट में पैसा डाले। यूएस ऑलरेडी कर चुका है, डोनाल्ड ट्रंप चेक बांट रहे हैं, ऑफ कोर्स वो एक रिच कंट्री है तो वो लोग एक महीने का वहाँ पर दे रहे हैं करीब 1200 डॉलर, करीब आप कह सकते हैं नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ मिल रहे हैं। ऑफ कोर्स आप यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि वहाँ पे इकोनॉमी बड़ी है, इन्फ्लेशन ज़्यादा है और, और भी काफ़ी वहाँ पे मापदंड होते हैं, मगर हम ये नहीं कह रहे कि नाइन्टी थाउजेंड दो, मगर कहीं ना कहीं फाइव थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड इस टाइप का कुछ अमाउंट बहुत से नागरिकों की जेब में बिल्कुल हमको डालना होगा। अगर हम ये नहीं करते तो देखिए कंजम्पशन को इससे काफ़ी लॉस होगा। ओवरऑल India की जो ग्रोथ है इसको वापस उठने में बहुत टाइम लगेगा और इससे जॉब्स भी जाएंगी। So need of the hour ये है कि या तो यूनिवर्सल बेसिक इनकम या फिर टेम्परेरीली सीधा लोगों के बैंक अकाउंट में आप पैसे डालिए। ना मैं जानना चाहूँगा कि यहाँ पर आपका क्या सजेशन है, आपके हिसाब से इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है फॉर द टाइम बीइंग। नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। This is now the end of the video. Thanks for listening and as always God bless you all.